आज और एक नया व्लोग आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक्चुली अभी बज रहे सुभा की ग्यारा और मैं आज थोड़ा सा पहले उट गई हूँ नहीं तो ग्यारा बजे भी मैं थोड़ा सा नुनुनुनुर करने लगती हूँ और आज सुभा से उटके न मुझे कर दो आज तो आज तुमारे घर करेंगे तुमारे लिए लंच प्रिपयर करेंगे तो तो अभी मैंने शाकीब को भेज आए मारकेच शाकीब गया है चिकन लेने क्या बनेगा तो उसके साथ जैसे पताहे कि संडे है और बिंगौली लोगों का तो शन्डे संडे चिकन आलू का जोल बनता ही है और शाकीब कल मारकेच से सब कुछ लेके आया था मैं दिखाती हूँ अद्रग लसन कैसे कैसे लेके आया है वैसे ही पड़ा हुए यह लेके आया है आलू फ्यांज और इसके अंदर है अद्रग मैंने निकाली भी नहीं है और फ्रीज के अंदर मैंने लसन रख दिया है यह ना एक ही जगापे मतलब हमारे यहां पर एक ही जगापे मिलता है शाकि लेके आना यह इस रहता है इसे पेस्ट करना इहां से थोड़ा सा लसन और अद्रक लेके पेस्ट करेंगे पूरा अभी पेस्ट करने का टाइम नहीं है थोड़ा थोड़ा जितना चीकन के लिए लगेगा उतना करेंगे तो मैं यहां पर सबकुछ छील रही थी चाकीब ने ब कि नहीं तुम्हारा चाचा भी आएगा साथ में तो आने में थोड़ा सा लेट हो जाएगा पर वह हमें छोड़के चला जाएगा तो इसलिए मैंना सोची कि वह आते आते सब कुछ करेंगे तो बहुत ही लेट हो जाएगा और मेरा किचिन बहुत जादा चोटा है तो मैंने तो इसलिए शाकीब उनके लिए रसना बना रहा था तो आते ही ना शाकीब ने उनको फटा-फट से रसना बना के दिया और वो लोग इतना जादा खुश हो गए और सबसे बड़ी बात तो आयूश हो कि इतना घंडा-घंडा रसना मिला आते ही तो दिल खुश हो गए और आप लोगो तो पता हिए ये कि शाकीब है जमाई तो जमाई के हाथ का अगर कुछ मिलता है तो ससुराल वाले तो खुश हो महारानी चिकन कुकिंग करने में लगी फड़ी है इतना मेहनत कॉन करता देखो नाइट सुट में चॉंपा कैसी लग रही है दिखाओ तो नाइट सुट बोलती है मोटी हूँ मोटी कैसे मेरा नाइट सुट उसके उपर फीट हो गया बाई बाई अभी यहां पर साली के साथ शाकीब गपे लारा रहा है और मुझे लगता है कि सच बोलू तो चॉंपा के सामने मैं थोड़ी सी आवारी हूँ थोड़ी सी नहीं बहुत ही क्योंकि मेरे प्रेग्नेंसी जर्नी में कोई मेरे से मिलने नहीं आया सिर्फ चॉंपा आई है बार बार आई है पूची है मेरे मेरे ला शाठ्या और मुझे नहीं लगता कि Western सब पूछते रहते है तो एक है कि रिया के पास कोई आता नहीं है आता है सब को थे सब नहीं है जी नहीं आहिए यहा सा muffin जाना में आता है आप लोग बार बार पूछते हो चस्क्राइने हैं यह नहीं आ रहे हैं तो जो को आटे हैं अपने डिखाती हूँ ऐसा नहीं सोचना कि कोई आता है मैं दिखाती नहीं, ऐसा बात बिल्कुल नहीं है तो जो है सब आप लोगों के सामने हैं और मुझे लगता है कि 9 months मेरा होने बाला है तो इतना period मैंने अकेले काट लिया, आप लोग ने इतना support किया, इतना motivate किया और मुझे सच में और किसी का ज़रूरत नहीं है, trust me, बस यही चीज़ आप लोग बार बार पूछते हो, तो आज मोखा भी मिला, मैंने clear के कर दिया और वहां पे cooking भी चल रही है, cooking हो जाने के बाद हम लोग थोड़ा से chill मारें चलो हम लोग का खाना वन गया, यहां पर शाकीब निकाल रहा है खाना उसके पापा के लिए, देखे यहां पर यहां पर कैसा हुआ है, मैंने अभी तर नहीं देखा, हाँ यम्मी बना है, ठीकी है, वो लिए कि इसमें पानी थोड़ा ज्यादा है, मुझे लगा है ठीकी है तो जो बनेगा मैं दिखाती रहूँगी, शाकी भी रोजा करके ठाटा पानी, ठाटा पानी, बोरो फाचे तो, और इस लड़के को देखो, बापड़े बाप, खूब सांतो, इतना ठाटा बच्चा है, मैं क्या बोलू, इतना सांत बच्चा है, इसके जैसा सांत और नहीं है कोई, आज मुझे लगा मेरे पेड में चड़ जाएगा, तो उसके बाद, शाम के राही में, शाकी बोला मुहबत का सरवत बनाएगा, तो उसके लिए वो मिल्क लिके आया था, रुवब्जा लिके आया था, और वाटर मिलन, और पुरा न वैसे ही बना रहा था, मुझे करने के लिए, और सरवत जो दीना बहुती जादा टेस्टी बनी थी, और मुझे ना ये अभी अच्छा लगता है कि चलो मेरे लाइफ में अभी विकार के कोई भी पिपल नहीं है, जिनके साथ मैं मिलती हूँ, या बात करती हूँ, जो लोग है मुझे प्यार करते हैं, और मेरे खुशिश में खुश होते हैं, जैसे देखो चौमपा मेरी सेंटुगा का और आयूश आए हमारे साथ इफतारी सेलिबरेट किये, क्योंकि शाकिप भी दूर्गापुजा में जाके ऐसे ही खुशी मनाता है सबके साथ, और चौमपा ने हम लोगों को इन्वाइट करक तुमार क्या लगलो खुशी में लगाता हुश तुमने फर्स्ट टाइम मनाया तुमको कैसा लगा है? इटेबुना है, इस इक पर अगले लोगा है यह जाब है नहीं है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लाजवाब बाइ, नाइस टो मीट यू गाईज तो वो लोग चले जाने के बाद मैं थोड़ा सा फिट से अपसेट हो गई थी क्योंकि सारा दिन थोड़ा सा बात चीत की अच्छी लग रही थी और आप लोगो तो सब as usual पता ही है कि मेरा फिलिंग क्या रहता है आप लोग हमेशा बोलतो रही है हम लोग है सब के साथ होता है ऐसा टेंशन ना करो कुछ नहीं होगा तो वही शाकिब था थोड़े देर उससे बात करी थी शाकिब भी गया अपने काम पे और सुबह का खाना भी बच गया है क्योंकि शाकिब तो सुबह नहीं खाता तो उसका जो खाना है उससे ज्यादा ही रह गया तो वो जो चिकन है तो वही राद को खा लेंगे और मतलब हैं आप लोगों को बोलने का मुझे यह लगता है पर बहुत कुछ है होता है ना कुछ चीज़े आपको हट कर जाती है पर सब कुछ आप कैमरा के सामने नहीं ला सकते क्योंकि वो अलग लेवल पे चला जाएगा अलग बात हो जाएगा पर कभी होगा तो मैं जरूर आप लोगे शाहत और बाद में सब कुछ शेयर करूंगी अभी तो फिल्हाल नहीं कर सकती वो सब बाते और I am strong I am literally बहुत स्ट्रॉंग हो गई हूँ यार जब से YouTube मुझे मिला है थैंक्स तु यूट्यूब और थैंक्स तु माइड यूट्यूब के बज़द से यूट्यूब मिले तो इतना जादा मैं स्ट्रॉंग हो गई हूँ पहले से मैं mentally बहुत हूँ एक्चुली बहुत हूँ मैं थोड़े थोड़े चीज में रो देती हूँ थोड़े थोड़े चीज में अभी भी रोती हूँ पर पहले क्या होता था ना जब है और बहुत कुछ उपर वाले ने मुझे दिया है उपर आले को बहुत बहुत थैंक्स और आप लोगों को भी थैंक्स तो आज का व्लोग और जादा नहीं खीचते हैं क्योंकि अभी अल्रेडी और दस बच गया है और वही सेम रुटीन है बाहर जाओंगे थोड़ा सा व आप लोगों को और भी कुछ जादा देखने को मिलेगा नेक्स व्लोग में जाओंगी थोड़ा सो शॉपिंग में तो वह भी आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगी तो आप लोग भी ठीक रहो अगर मेना व्लोग पसंद आता है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दिए नाइ मिलतनी किसी रवें तिल दो टिल दल वाई लोगों अर मुझा इंस्टस्ट्राम में भी फोलो कर रहा हा है